I can see you from behind भारत में यू तो बहुत ही महतुपूर वो पुरातन महतुर अपने वाले शेहर वो कस्पे हैं पर राजस्थान के कुलधरा जैसा कोई नहीं जैसल मेर से माधर 20 किलोमेटर की दूरी परिस्थित यह कस्पा भारत के कुछ चुनिंदा मोतिया जगों में से एक है वो मुसाफिरों ने अपने साथ बहुती अजीबों गरिब घटनाओं के होने का विवरन दिया है दुरहसल ऐसा का जाता है कि आज से करीब 300 से 400 साल पहले किसी आम कफ़बे वो गाउं की तरह ही था और उस गाउं में पाली बाल म्रामः रहा कर दे थे पर किसी एक दिन जैसल मेर के राजा की दिवान की नजर जिनका नाम था सलिम सिंग उसी गाउं के मुख्या की बेटिक में पड़ी और फिर वह उससे विवाह करने के लिए विवश करने लगा और पुरे गाउं के एक साथ विरूद करने के बाद वह उन्हें धबका कर बोला या तो वह लोग मुख्या की बीटिक उसे सौब दे या फिर वह उस गाउं पर हमला करके उन लोगों को मार डालेगा और इसी के चलते रातो रात वे सब गाउं छोड़कर वहाँ से चले गए और जाते जाते वे लोग इस गाउं को श्राब दे गए कि ये गाउं कभी अबाद नहीं होगा और जो भी यहां बफने की कोशिश करेगा उन लोगों की मिट्यों किसी ब्युमारी से हो जाएगी और यही नहीं उन सब की आत्मा भी मरने के बाद यहीं भटक के रहेगी और तब से लेकर अब तक यह गाउं विरान पड़ा है तो दोस्तों आज की हमारी कहानी इसी गाउं की है और इस सत्य घटना को हमने रेडिट से लिया है और इसे पोस्ट करने वाले चैतन ने शर्मा जी के साथ ये घटना चार साल पहले कड़ी थी तो अब आगे की कहानी उनके नजरिये से तो जैसे कि जब कोई भी भूतिया घटनाए जब किसी के साथ घटती है तो केबल वही जानता है कि उसकी जान किन परिस्थितियों में बची पर जैसे ही हम यह सब बातों को किसी को बोलते हैं तो वे लोग हमेशा ही यह समझते हैं कि या तो हम जूट बोल रहे हैं या फिर मजाग कर रहे हैं पर जब यही सब चीज उनके साथ घटती है तब जाकर उन्हें समझ में आता है कि यह सब कोई कलपना या मजाग नहीं बलकि सत्य है मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था और भगवान की असीम क्रिपा से ही हम बच पाए तो यह घटना हमारे साथ तीन से चार महिने पहले घटी थी तब शादी के कुछ ही दिन हुए होंगे और मैं अपनी वाइफ के साथ कहीं खुमने जाने का प्लान बना रहा था पर छुट् मुझे और मेरी वाइफ दोनों को ही भूतियां पिक्चर्स और भूतिये जगों पर जाने का बहुत शौक था और इसी में मेरी वाइफ ने मुझे कहा क्यों ना हम कुलधरा चले जिसको की भूतों का काउं या शापित काउं भी कहा जाता है और उसके यह कहने के तुरंद मैं गूगल में सर्च करके देखने लगा और गूगल में उस जगह के कुछ फोटो देखते ही मैं उस जगह का दीवाना हो गया मुझे ऐसा लगने लगा कि मानो वह जगह मुझे अपनी और खीच रही है खेर जो भी हो इसके बाद मैंने वहाँ जाने के दो टिकेट और होटेल रूम भी बुकिंग करा ली और जलबाजी में मैंने उस जगह का पुरा इंफोर्मेशन नहीं लिया जो कि मेरी सबसे गलती साबित होने वाली थी टिकेट कराने के तीन दिन बाद ही हम मुंबल से निकल पड़े राजस्थान के कुछ खुशूर देश्टों भाव करने थी राजस्थान पहुचने के दो से तीन दिन के अंदर ही हमने जैसलमेर और उसके कुछ आसप्लास के गाहों को घूम लि कि इसके अंदर मैं और नहीं जाओंगा और यही नहीं अगर आप लोग चार बज़े के पहले वापस नहीं आते तो मैं यहां से वापस चला जाओंगा उसके यह करते ही हम सोच में पड़ रहें कि इस तक चारो और दूर दूर तक कुछ भी नहीं है और अगर यह यहां से चला जाता है, तो हम दोनों यहां बहुत बुरी तरह से फस जाएंगे, इसलिए मैंने उसे कहा कि नहीं नहीं, हम दोनों 4 बजे के पहले यहां पर वापस आ जाएंगे, तो उसे यह सब बोल कर और पैसे दे कर हम अंदर जाने लगें, और कुछ ही मिन्टों में हम उस कुलधर गाउं के अंदर पहुच गए, और वहां जाते ही मेरे मुझे से निकल पड़ा, कितना सुन्दर गाउं हैं यह, यही नहीं, यह एक छोटा सा शहर लग रहा था, पर इंसानों का नामों निशान नहीं था, और वहां एक अजीब सा ही सन्नाटा था, जिससे कि मुझे भी थो उखे व्यक्ति को खड़ा देखा, वह बहुत ही अजीब था, मतलब कि उसके पोशाग उननीस सो के दशक की लग रहते, और यही नहीं, उसने एक बहुत बड़ी कपड़े से बनी हुई पगड़ी भी पहन रखी थी, जैसे कि राजिस्थानी परंपरा में पहना जाता रहा है, और इसी के चलते उसका मूँ भी साफ तरीके से नहीं दिख रहा था, और इसी बीच मुझे ये लगा कि वो हमें बहुत देर से घूर रहा था, पर आते समय तो हमने इसे नहीं देखा था, अचानक ये कहां से आ गया, मैं यही सब चीज मन ही मन सोच ही रहा था, कि तभी वो बोला, रहस्यमाई जगा है, ना, हमने भी उससे पूछा, क्या आप यहीं आसपास रहते हैं, तो वो बोलने लगा, हाँ, तुम लोग बोल सकते हो, कि मैं यहां रहता हूँ, या फिर नहीं भी रहता हूँ, हमें उसकी यह बात समझ नहीं आई, तो हम उससे आसपास के बारे में पूछने लगे, और हम उससे आसपास के बारे में पूछी रहे थे, कि तभी मेरी नजर मेरी कलाई में बंधी घड़ी पर पड़ी, और मेरी नजर घड़ी पर पड़ते ही, मैं बहुत ज़्यादा डर गया, क्योंकि तब समय हो रहा था, पांच बच कर दस मिनट, पर हम तो यहां कुछ ही मिनट पहले आये थे, इतनी जल्दी इतना समय कैसे बीद गया, इसी बेच मुझे पसीना आने लगा, और मैं टेंशन में पड़ गया, अब क्या होगा, हम रात को कहां रुकेंगे, यहां आसपास कोई गाउं भी नहीं है, और उस ड्राइवर ने भ तो उस व्यक्ती ने कहा, आप हमारी जगह पर रुक सकते हैं, तो हम भी एक बार में ही राजी हो गए, क्योंकि हमारे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं था, वो आदमी, जिखने में जीब, बहुत ही ज़्यादा जीब था, वो हमें अपने गर के रास्ते ले जाते ही हुए आप लोगों को डर नहीं लगता कि है, आप लोग इतनी रात यहाँ पर रह गए, लोग करते हैं, कि इस जगह अगर कोई शाम होने के बाद आता है, तो अबह वापस नहीं जाते हैं, उसे वो लोग यहाँ से जाने नहीं देते हैं, और यह सब करते हुए, वो आदमी हमें अपने खर ले जाने लगा, और थोड़े दूर चलने के बाद ही, हम उसके घर पहुच गए, वहाँ कुछ जादा ही अंधेरा था, और जिसके चलते हमें कुछ ठिक से दिखाई दे ही नहीं रहा था, और हम अपने सार टॉज भी नहीं लाया थे, क्योंकि हमें पता था कि हम हम यहां से शाम धलने से पहले ही निकल जाएंगे, लेकिन बता नहीं कैसे हम यहीं रुख गए, जैसे कि कोई शक्ती हमें यहां से बाहर जाने देना ही नहीं चाहती थे, और अब हमारे चारोर का महौल इतना डरावना होते जा रहा था, कि हमें तो बहुत डर लग रहा था हम बस कैसे भी करके यहां से बाहर जाना चाहते थे, और इसी बीच वो व्यक्ति हमें पुलधरा के प्राचिन इतिहास के बारे में बताने लगा, कि कैसे उस दिवान की बुरी नजर उस मुख्या की बेटी कर पड़ी, और फिर क्या क्या हुआ हुआ, और इसके बाद उसने हमारा तर और भी जादा बढ़ गया, पर हमें एक चीज का सुकून भी था कि हम कुलधरा में नहीं, बलकि उसी के आसपास के किसी गाउं में हैं, तो शायद हमें कुछ नहीं होगा, और यह सब कहकर वो बुढ़ा आदमी वहां से जाने लगा, पर जाने से पहले वो हमसे ब हो गया, हाँ, मैं सच बोल रहा हूं, धुंदला धुंदला ही सही, पर सच में वो वहां से गायब हो गया, और यह सब देखकर मेरी वाइप वही पर रोने लगी, और मुझे बोलने लगी, यहां से चलते हैं, पर इतनी रात को इस अंधेरे में हम कहां जाएंगे, अगर हम और किसी बड़ी मुसीबत में पढ़ गये तो, यह सब सोच करी मैं जैसे तैसे करके वही रोग गया, और थोड़ी देर बाद ही हम दोनों वही पर सोने की कोशिश करने लगे, क्योंकि हम बहुत जादा ठके हुए थे, और हमें कमजोरी भी महसूस हो रही थी, और कुछ ही देर हुए होएंगे, जब हमारी आखे लग गई, तभी मैंने सुना, कोई व्यक्ती धीरे धीरे हमारे गर का दर्वाजा खोलने की कोशिश कर रहा था, और यही नहीं, वह दर्वाजा खोलकर कुछ ही सेगेंड्स में अंदर भी आ चुका था, और उसके अंदर आते ही, मैं भागने लगा, और उसे भागता देख, पता नहीं मुझे क्या हुआ, मैं वही पड़ी एक लखडी का डंडा लेकर उसके पीछे भागने लगा, यह सोचे बीना कि मैं शायद अपनी ही नहीं, बलकि अपनी वाइफ की भी जान मुसीबत में डाल रहा हूँ, और उसके हमी भी कोई आदमी नहीं, बलकि कोई पूरी शक्ती थी, और इन सब बातों का ख्याल आते ही, मैं अपनी वाइफ के पास जाने लगा, जो कि वही थी जहां हम दोनों रुके हुए थे, और वहाँ पहुचने के बाद मैंने अपने वाइफ को पूरा मामला बताया, और इसके तुरंद बाद ही हम दोनों ने डिसाइड किया कि अब हम एक भी पल वहाँ नहीं रुकेंगे, और फिर हम दोनों वहाँ से भागने ही वाले थे, इसी बीच हमने देखा कि वो व्यक्ती जो कि कुछी देर पहले हमारे घर के अंदर घुस आया था, वही अब हमारे घर के दर हिस्तों में कटा हुआ था, मतलब कि वह कोई इनसान ही नहीं, उसी जगह की कोई दुष्ट आत्मा थी, जो कि अब शायत हम दोनों को मारने आई थी, और इसी बीच उस भूत ने अचानक ही मेरे हाथ के उपर तलवार से हमला कर दिया, जिससे कि मैं वही जमीन पर गिर गया और अब मुझे पुरा यकीन था कि आज मेरे जिन्देगी का आखरी दिन है, और तभी मेरे वाइफ ने उस व्यक्ति के उपर देवी मा का सिंदूर डाल दिया, जो कि हमारे बैग में था, जिससे कि वो वही पर चिलानने लगा, और कुछी दिर में वो वहाँ से अचानक ही बेहोशोगे, जब हमारी आख खुली, तब हमने देखा कि हमारा वही ड्राइवर, जो कि पिछले दिन हमें वहाँ छोड़कर चला गया था, वह और कुछ पुलिस वाले हमारे आसपास खड़े हुए थे, और इसी बीच, जब हमने हमारे चारो और नजर दोराई, तो जो हम हमने देखा, वह बहुत ही अजीब था, हम वही कुलधरा गाउं के बीचों बीच पड़े हुए थे, और तब जाकर हमें पूरा मामला समझ में आया, कि पिछली रात को जिनको हमने देखा था, वह कोई इनसान नहीं, बलकि उसी गाउं की बुरी शक्तियां थी, जो कि हमें वही पर मार कर हमेशा के लिए रोकना चाते थी, पर भगवान की अजीम कृपा से हम दोनों सही सलामात वहां से बज गए, और इस मामले के बाद अब हम कभी भी अपने एडवेंचर के लिए कोई भी भूत प्रेत या शापित जगव में जाकर अपनी जान को दाव पर नही लगाते, तो दोस्तों, यह थी आज की हमारी रियल स्टोरी, जो की चैतन्य शर्मा जी के साथ घटी थी, इस मामले में उनकी जान जाते जाते बची थी, तो आप सब का क्या कहना है इस पूरे मामले पर, आप हमें कमेंट सेक्शन पर जरूर बोले, और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आया, तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा, और अपने दोस्तों के साथ शेर भी जरूर कीजिएगा, और दुनिया भर के ऐसे ही रहस्मय और अविश्वस्निय सत्य घटनाव के बारे में जानने के लिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर क्योंकि हम ऐसे ही वीडियो हर अपते आपके लिए लाते रहेंगे, हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक के लिए बाई